दोबारा पंचायती चुनाव हो, इसलिए कि bdo, sdo, सीओ ने 25-30 लाख रुपया लेकर सीट को बेच दिया है।
RJD के विधायक राम विष्णु लोहिया जी हमारे साथ मौजूद हैं। lalu yadav से मुलाकात हुई है आपकी, क्या कुछ बातें हुई है आज, क्या बातें हुई?
बातें हुई है कि हमारे यहाँ जो पंचायत का चुनाव हुआ है आठ दस को, और दस दस को जो गणना हुआ, मतगणना किसी के समक्ष नहीं हुआ। कोई भी प्रत्याशी मतगणना कक्ष में नहीं गया और वो लोग पहले से अपने मन अनुसार प्रत्याशी का नंबर जोड़ कर करके आर ओ के टेबुल पर रख दिए थे लोग और कहा लोग कि आर ओ के टेबुल पर आपका गणना रख लिखा गया है, रखा गया है, आप जाके लिख लीजिए। हमने चुनाव आयोग से भी मांग किया है कि जगदीशपुर के, भोजपुर जिला के जगदीशपुर प्रखंड का दोबारा पंचायती चुनाव हो, इसलिए कि bdo, sdo, सीओ ने 25-30 लाख रुपया लेकर सीट को बेच दिया है, है ना। इसका कोई भी प्रत्याशी हमारा मतगणना कक्ष में नहीं गया है, कोई जिला स्तर का मजिस्ट्रेट नहीं था गिनती के समय। ये आ, आपको नौ के आधी रात से ही गिनती गिनती कर करके ये वहाँ का जो लोकल अफसर है वह आपको इसी पर आर ओ को टेबल पर रख दिया था कि ये पंचायत का ये मतगणना हो गया है, इस पंचायत का हो गया है। कोई हमारा प्रत्याशी वहाँ नहीं गया है, न दस्तखत किया है, न किसी का चेहरा वहाँ आपका है। आपको ए,
तो ये बताइए विधायक जी, ये वोट की चोरी का खेला कौन करता है, किसके द्वारा किया करवाया जा रहा है?
ये खेला तो अफसर करता है, जो स्थानीय अफसर जो होता है ना, जैसे पंचायतियों का जो चुनाव अथी है, वह समझता है कि हमारे ऊपर अब कोई है नहीं। हालांकि हमने डीएम से दसों बार बीसों बार हमने टेलीफोन पर कहा कि किसी भी मतगणना किसी भी प्रत्याशी के समक्ष नहीं हो रहा है, इसको डीएम साहब जांच करवाइए और गणना को मतगणना को रुकवाइए। लेकिन उन्होंने भी इस बार मेरे बात को अनदेखी किया और सभी फर्जी हारे हुए प्रत्याशी को सर्टिफिकेट दे दिया गया पच्चीस लाख से तीस लाख रुपया लेके। उसी का हम लोग मांग करने आए हैं कि हम लोग राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से और हमारे जगदीशपुर के पचास कार्यकर्ता आए हैं जो प्रत्याशी थे, उन लोगों ने भी अपनी बात कहा। तो मैं चुनाव आयोग से भी मांग किया है कि जांच करके दोषी पदाधिकारी को सस्पेंड कीजिए और पूरा मतगणना मत ऐसी दान मतदान करावें।
कहीं ना कहीं नीतीश सरकार जो है वो वोट की चोरी खुलेआम करवा रही है।
अरे आपने तो दो हज़ार बीस का जो विधानसभा का चुनाव हुआ, हमारे प्रतिपक्ष नेता श्री tejashwi yadav को जनता ने मुख्यमंत्री के लिए चुना था, लेकिन ये दोनों सरकार, केंद्र का और राज्य सरकार ने मिल कर करके हमारे वोटों की गिनती में गड़बड़ी किया और हमारे प्रत्याशी को जानबूझ के हराया, जिसके चलते हम लोग आठ दस सीट से हम लोग सरकार नहीं बना पाए। ये nitish kumar का और भाजपा का खेला है।
ठीक है, RJD के विधायक थे और लगातार lalu yadav से मुलाकात करने के लिए आए थे, क्योंकि इनके पंचायत में जो है वो पंचायत चुनाव में गड़बड़ी की गई है। चुनाव आयोग को इन्होंने जो है आवेदन दिया है और अब देखने वाली बात होगी कि चुनाव आयोग जो है वो क्या कुछ आगे कार्रवाई करती है।